Welcome to Advushclasses. Don't forget like, share and subscribe.
Hello everyone, welcome to our study channel Advushclasses. तो आज हम class 6 से संस्कृत बुक से पढ़ेंगे तृतीय पाठः, जिसका नाम है Shabdparichaya तृतीय। ठीक, तो इसमें आज हम किसके बारे में पढ़ेंगे? अभी तक हमने पाठ एक में पढ़ा था पुल्लिंग शब्द के बारे में और दूसरे पाठ में स्त्रीलिंग शब्द के बारे में। आज हम पढ़ेंगे तृतीय पाठ में नपुंसकलिंग के बारे में। ठीक, तो आइए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। उससे पहले सबसे पहले हम क्या करेंगे, शब्दार्थ देखेंगे, जिससे हमें चैप्टर पढ़ने में क्या होगी, आसानी होगी। ठीक, शब्दार्थ एतत् नपुंसकलिंग के लिए यह, विश्राम गृहम विश्रामालय, अत्र मतलब यहाँ, भित्तिकम मतलब घेरा या दीवार, खनित्रम मतलब कुदाल या खंती, श्रमिका मतलब मजदूरनी, चालयति मतलब चलाती है, एते मतलब ये दोनों, बसयाने मतलब दो बसें, कुत्र मतलब कहाँ, गच्छतः मतलब जा रहे हैं या जा रही हैं, रेल स्थानकम मतलब स्टेशन, अंगुलीयके मतलब दो अंगूठियां, स्तः मतलब हैं, स्वर्णकारः मतलब सुनार या सोनार, एतानि मतलब ये, नपुंसक नपुंसकलिंग और बहुवचन के लिए, कदली फलानी के मतलब केले के फल, मधुराणी मतलब मीठे या अच्छे, पोषकाणी मतलब पोषक, कर वस्त्राणी मतलब रूमाल, पुराणानी मतलब पुराने, नूतनानी मतलब नए। तो ये हमारे हो गए शब्दार्थ। इसके आगे अब हम स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर पाठ। ठीक, तो हमारा पहला पैराग्राफ क्या है? एतत् किम। एतत् मतलब यह, ठीक, यह किम मतलब क्या है। एतत् खनित्रम अस्ति, यह खनित्रम मतलब कुदाल है। ठीक, यह कुदाल है। श्रमिका खनित्रम चालयति, श्रमिका मतलब मजदूरनी, खनित्रम मतलब कुदाल, चालयति मतलब चलाती है, मजदूरनी कुदाल चलाती है। ठीक, आते हैं दूसरे पैराग्राफ पर। तत् किम, वह, तत् मतलब वह, किम मतलब क्या है, वह क्या है। तत् विश्राम गृहम अस्ति, वह विश्राम गृहम मतलब विश्रामालय, यानी कि जहाँ पर विश्राम किया जाता है, विश्रामालय है। किम अत्र भित्तिकम अस्ति, किम मतलब क्या, अत्र मतलब यहाँ, भित्तिकम मतलब दीवार है।
अत्र भित्तिकम न अस्ति, यहाँ भित्तिकम मतलब दीवार, न मतलब नहीं है, यहाँ दीवार नहीं है। देखिए तो यहाँ पर एक विश्रामालय की बात की गई है और ऊपर एक कुदाल की बात की गई है। दोनों ही क्या है, नपुंसकलिंग है, ठीक, ना ही स्त्रीलिंग है ना ही पुल्लिंग है, दोनों नपुंसकलिंग है और दोनों ही एक एक है, मतलब एक वचन का प्रयोग किया जा रहा है। जहां हमने खनित्रम की बात यानी कि कुदाल की बात की है तो महिला हमारे पास में ही क्या कर रही है, कुदाल चला रही है, जबकि जो विश्रामालय है वो हमसे दूरी पर स्थित है। इसलिए हमने फर्स्ट पैराग्राफ में एतत् का प्रयोग किया। किस लिए किया? एतत् का प्रयोग किस लिए होता है? नपुंसकलिंग के लिए, एक वचन शब्द के लिए और जो वस्तु पास में हो उसके लिए। जबकि तत् का प्रयोग किसके लिए हुआ है? नपुंसकलिंग वस्तु के लिए, एक वचन के लिए और जो वस्तु हमसे दूरी पर स्थित है, ठीक। इसी के आगे आते हैं अगले पैराग्राफ पर। एते के, एते मतलब ये दोनों, के मतलब क्या है? एते अंगलीय के स्तः, एते मतलब ये दोनों, अंगलीय के मतलब अंगूठी हैं, ये दोनों अंगूठी हैं। स्वर्णकारः अंगलीय के रचयति, स्वर्णकार मतलब सुनार, अंगली, अंगलीय के मतलब अंगूठी, रचयति मतलब बनाता है, सुनार अंगूठी बनाता है, ठीक। इसके बाद अगले पैराग्राफ पर ते के, ते मतलब वे दोनों, के मतलब क्या है? ते बसयाने स्तः, वे दो बस हैं, बसयाने मतलब बस, दो बस, ठीक। ते बसयाने कुत्र गच्छतः, ये दो बस कहाँ जाती हैं, ठीक, कहाँ जा रही हैं? ते रेल स्थानकम गच्छतः, वे दोनों कहाँ जा रही हैं? रेल स्थानकम मतलब स्टेशन जा रही हैं, ठीक। तो यहाँ पर भी देखिए दो अंगूठियों की बात हो रही थी यानी कि द्विवचन, और दो बस की बात हो रही है यानी कि यहाँ पर भी द्विवचन शब्द प्रयोग हो रहा है। ऊपर अंगूठियां भी हमारी नपुंसक लिंग में है तो बस भी नपुंसक लिंग में है। तो ऊपर एते का प्रयोग क्यों किया और नीचे ते का प्रयोग क्यों किया? तो एते का प्रयोग इसलिए किया क्योंकि अंगूठियां हमारे नज़दीक ही थी, और ते का प्रयोग इसलिए किया क्योंकि बस हमसे दूरी पर स्थित थी, ठीक। इसके आगे चलते हैं अगले पैराग्राफ पर। एतानी कानी, एतानी मतलब ये सब, कानी मतलब क्या है, ये सब क्या है। एतानी कर वस्त्राणि सन्ति, ये सब करवस्त्राणि मतलब रूमाल हैं, ये सब रूमाल हैं। किम एतानि पुराणानि, किम मतलब क्या, एतानि मतलब ये सब, पुराणानि मतलब पुराने हैं, क्या ये सब पुराने हैं? न एतानि तो नूतनानि, न नहीं, ये सब तो, तो मतलब तो, नूतनानि मतलब नए हैं, नहीं ये सब तो नए हैं। ठीक, अगले पैराग्राफ को देखते हैं। तानि कानि, तानि मतलब वे सब, कानि मतलब क्या है, वे सब क्या हैं। तानि कदली फलानि संति, वे सब केले के फल हैं। ठीक, वे सब कदली फलानी मतलब केले के फल हैं। किम तानि मधुराणि, किम मतलब क्या, वे सब मधुराणी मतलब मीठे हैं, क्या वे सब मीठे हैं? आम तानि मधुराणि पोषकाणि च, आम मतलब हाँ, तानि मतलब वे सब, मधुराणी मतलब मीठे, पोषकाणि मतलब पोषक, च मतलब और। अब इसका वाक्य देखते हैं। हाँ वे सब मधुर और पोषक हैं, वे सब मधुर यानी मीठे और पोषक हैं। ठीक, तो यहाँ पर भी देखिए केले की बात हो रही थी तो केले हमारे बहुवचन में है, ठीक, और नपुंसकलिंग में है। और रूमाल की बात हो रही थी, वे भी हमारे कैसे हैं, बहुवचन में है और नपुंसकलिंग है, लेकिन ऊपर एतानी का प्रयोग, नीचे तानी का प्रयोग। तो अब तो आप समझ ही गए होंगे क्या दिक्कत है, मतलब क्यों डिफरेंस है इनमें। इसलिए कि एतानी इसलिए प्रयोग किया है क्योंकि रूमाल हमारे पास में ही है, और तानी का प्रयोग इसलिए किया है कि केले हमसे दूरी पर हैं। ठीक, तो इसीलिए एतानी और तानी का प्रयोग हुआ है। तो इस चैप्टर में हमने किसकी बात की, नपुंसक लिंग के बारे में बात की। तो अब तो आपको आराम से समझ में आ गया होगा। एक बार आप अपने आप से रिवीजन करेंगे तो आपको चैप्टर बिल्कुल समझ में आ जाएगा। और ये चैप्टर हमारा यहीं फिनिश होता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना। Thank you.